बरेली में दूसरे समुदाय के युवक ने पहले आठमी की नवालिक शात्रा के साथ दोस्ती की उसके बाद स्टेशन रोड स्थितिक होटेल में ले गया जहां अशीला पदार्थ देकर शात्रा के साथ दुशकर्ब किया घटना बाइस तारिक की बताई जा रही है वहीं अगले दिन समस्या होने पर पीडिता ने परीजनों को पूरी बात बताई जिसके बाद गुरुवार को शात्रा और उसके परीजन जागरण मंच के दर्चनों कारेगरताओं के साथ इज़त नगर्ठाने पहुचे और आरोपी के खिलाफ मामला दर्च कराया बताया जा रहा है कि इज़त नगर्ठाना छेतर में रहने वाली एक स्कूल में कक्षा आठवी की छात्रा है जिसके दोस्ती को दिन पहले घर पर टाइल्स का काम करने आए फरीद्पूर चौधरी के फरमान अली से हो गई वही 22 नवंबर को स्कूल जाते वक्त फरमान छात्रा के पास आया और स्टेशन की तरफ गूमने की बात कहते हुए अपने साथ ले गया जहां एक होटल में ले जाकर नशीला पदार्थ देकर बेहोश कर दिया उसके बाद आरोपी फरमान अली ने नवाली के साथ दुशकर्न किया वहीं होश में आने के बाद पीडिता रोने लगी तो फरमान ने धमकी देते हुए कहा की शिकायत की तो तुझे और तेरे परिवार को जान से मार दूँगा मही 23 नमंबर को दिक्कत होने पर रात में पीडिता ने पने परिजनों को पूरी घटना बताई जिसके बाद आज पीडिता के परिजन हिंदू जागरण मंच के महानगर अध्यक्ष दुरगेश गुपता और प्रांतीव विधी प्रमुक प्रतिपाल सिंग समेत दर्जनों कारेकरताओं के साथ इजदनगर पहुचे जहां जात्रा के शिकायत पर पुलिस ने आरोपी फर्मान अली के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर लिये साथी आरोपी की गिरफतारी के लिए पुलिस सुबह से दबिश दे रही है मुझ लिए पुलिस से ले जा जाए उसके साथ गलत काम किया है उनने भपूर सजा मिले बस हम जही जाते हैं और को समीजा तो बच्छ को कहां ले गए थे आपके साथ उसे कोच से नालीज नही है कहां ले जाए रह नासामाज़ाब थी एए है तो जब आपके घर पे वो काम करने आय थे तो तब ही जान पचान होई थी तो यह पता था कि वो मुश्लिम है यहां सब पता था हमने थेगा जिया था काम करने का हम जानते थे पहले से उनके पिटाजी को जानते थे अब बासली नाम है जिनका उनको काम जिया था हमने उनने बच्चों से करवा था उनमें से एक लगगा है फरवान है उसने यह काम करा था तो यहां थे लेगा था लगकी बताने के स्थी मे नहीं बता भी नहीं पा रही कहां ले गया था यह गहरी कि कोई ओयो होटल था